ओम श्रीगणेशाय नमहां शंकरं शंकराचार्यं केशवं बाद रायलं सूत्र भाष्य कृतो बंदे भगवंत पुना पुना इश्वरो गुरुरात मेती मूर्ति बेग विभागिने व्योम बत व्याप्त देहाया दच्षेना मूर्त ये नमहां ओम शांति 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 आप सभी सादिकों के हिर्दे में विराजमान इश्वरिय सत्ता को मेरा शक्त शक्त नमन्द पिछले एपिसोड में हमने श्रोक संख्या 26 की व्याख्या के थी और आज शंकला को आगे बढ़ाते वे हम श्रोक संख्या 27 की व्याख्या करने जा रहे हैं मित्रों आज का ये श्रोक बहुत ही उप्युक्त श्रोक है क्योंकि इसमें उस साधक के लिए आध्यात्मिक कारिक्रम की व्याख्या की गई है जिसे परम के अनभव की जरूरत का एहसास हो गया है जितने भी आध्यात्मिक उप्देशक हुए हैं उन सब के उप्देश लगबख एक जैसे ही हैं समान ही है लेकिन बहुत कम साधक उनके बास्त्मिक अर्थ को सबजने का प्रयास करते हैं यहां भी कोई नई बात नहीं है इसमें एक सच्चे साधक के लिए क्या चीजी आवशक हैं उनकी आध्यात्मिक प्रक्रिया किस तरफ चलनी चाहिए और उनका जो दैनिक जीवन है उनकी दिंचर्या या उनके जीवन की जो जरूरत है आध्यात्मिक पत पर आगे बढ़ने के लिए वह कैसी होनी चाहिए इस चीज की इसमें व्याख्या की गई है तो आएए हम शुक श्लोप का उचारण करते हैं तब पस्चात इसका भावार्त एवन व्याख्या को देखते हैं गेयं गीता नाम सहस्त्रम धेयं श्रीपतिरूपम चश्रम नेयं सचन संगेचित्तम देयं दीन जनाये चचित्तम आचारी कहते हैं गीता अर्थात श्रीमत भगवत गीता और विश्नु सहस्त्रनाम का सदा गान करो गेयं सदा गान करो अर्थात पारायान करो सर्वदा श्रीपति का ध्यान करो श्रीपति अर्थात विश्नु का ध्यान करो मेडिटेशन करो मन को हमेशा सचसंग में लगाओ सज्जन संगे चित्तम अपने चित्त को सज्जन के संग में अर्थात सचसंग में लगाओ देयम दीन जनाय चवित्तम और दीन जनों को गरीबों को दान करो वित्त दान धन का दान करो हमेशा दीनों को धन का दान करो उनकी मदद को गोविंद का भजन करो इस लोगवे आचारे एक साधक को अपने जीवन में कैसे चलना है इन चार चीजों के मांदियों से बतानी का प्रयास किया है, इन चार चीजे हैं गीता का अध्यन, गीता अर्थात शीमक भगवद गीता का अध्यन, श्रीपती अर्थात नारायन विश्णु की पूजा, सतसंग और अकिंचनों की सेवा, अर्थात दीन जन जो गरीब हैं, जो और गतिमान करती है भगवत गीता उपनिशदों का शार है जिसमें विशेश रूप से ये बताया गया है कि मनुष्ट के द्यानिक जीवन में उपनिशद के जो सिध्धान्त है उनका कैसे प्रयोग करना चलिए हम सब लोग उपनिशद को नहीं पढ़ सकते उपनिशद के सार उचित जंग से कैसे निर्मार हो सकता है इस बात की व्याख्या की गई है अर्थात हम भगवत गीता का अध्यान करके अपने जीवन को कैसे चलाना है जीवन में क्या करना है क्या नहीं करना है कितनी साफधानी रखनी है कितना जोस्त करना है क्या योग है क्या अयोग है इन सब चीजों के प्रती हमारा बौधिक दिस्टिकों दिन प्रति दिन अध्यन के द्वारा विक्सित होता जाता है इसलिए भवध गीता का अध्यन एक साधकों को नियमित रूप से करना जा बहुत अच्छी बात है अगरा मघवध गीता का अध्यन अर्थ सहीत समझते हुए कर किन्तों यद्यपी अर्थ समझ में नहीं भी आता है फिर भी हमें गीता के श्लोकों का परायन करना अर्थात नित्प्रती उसके श्लोकों का पाठ करना और पाठ करते ही करते हमारे चित्ति के शुद्धी के द्वारा हमारा मांसिक विकास होता है और हमारी समझ में प्रिव जीवन का लक्ष क्या हो और साधक का जीवन कैसा हो जीवन में क्या उपियोगी है क्या अनुपियोगी है उसी को आत्म और अनात्म कहके व्याखित किया गया है इसलिए हमें भगवत गीता का अध्यान अवश्य करना चाहिए यद्यभी साधक के संतोष के लिए अध्यान आवशक है फिर भी खाली श्लोकों को पढ़के आत्मध्यान हो जाएगा ऐसा नहीं कहा जा सकता लेकिन अध्यान करने से परायन करने से चित्ति की सुद्धी होती ह विचार, तरक, संगत और सरुमान में हमारे भले ही ना हो परन्तु जीवन में सुधार हमें अवर्श आएगा क्योंकि जब हम वगत गीता को पढ़ेंगे उसके निर्देशों को समझेंगे और अपने जीवन में उसको लाबू करेंगे और ग्ररता पूरवक्त हम उसका जीवन चलेगा दर्शन आदर्श और तरक, संगत विचार तो बताता है जिसके माध्यम से जो चिंतन शीर लोग हैं जो विचार शीर लोग हैं उनके दस्टिकोर में परिवर्तन आता है इस तरक की द्वारा है लेकिन इस सब होने के बावजूद उन तरकों को उन विचारो को अपने जीवन में उतारने की कला के बिना अच्छे दर्शन से या अच्छे दर्शन के ज्यान से कुछ भी भला होने वाला नहीं है जीवन में उसका अनुपालन होना चाहिए वो मात्र अच्छे दर्शन का एक कोरा सपना बनके रहेगा जब तक हम जीवन में उसको लाग उतारने के लिए कहा लिया है इसलिए ही विभेकानन जैसे गुरुने भी यह गोश्ण की है कि बिना-धारिशनिक आधार के धर्म ग्रम कोंड है अधार धार्शनिक हो और धार्विक व्यावार के बिना दर्शन केवल सब्न है अर्था दर्शन जब तक वहार सी विवन उतरता नहीं है, तब तक उसका कोई importance नहीं है उसकी कोई value नहीं है हमें उससे कोई लाच होतने वाला नहीं है जब किसी साधकने गीता काध्यन किया और उसके तर्क को समझ लिया तब उसे गीता के सिध्धानतों स्वैम अनुपालन करना होता है और वो धर्मिके ही माध्यम सी साधारावाष्षेत्र से अरभत स्rüम्ड को विक्रत करने वाली जो हमारी बासनाई हैं हमाई संस्कार हैं हम उससे उपर अपनी आंतरिक व्यक्तित्थ को हम करते हैं यह समझ हमारी डब्लब होती है तब हमें अपने आंतरिक बाधाएं जिसका अध्यन में पिछले श्रोक में किया है कि हमारी जो वासनाएं हैं जो हमारी कामनाएं है कि पूर्ण ना होने पर जो क्रोध उत्पन होता है और पूर्ण हो जाने पर जो लोग उत्पन होता है वो प्राप्थ जाने पर जो मुझ की दशा में हम फस जाते हैं इन सब चीजों से हम उपर तभी उठ पाएंगे जब हम हमारा मन अध्यन करने से, पूजा करने से, उपासना करने से, हम अपने आंतरिक प्यक्तित को उपर उठाने का प्रयास करेंगे। इस तरह मन उपर उठकर ढगवान लक्षमी पती के गुड़े जो इस्तिता है , अपना पाते हैं। तभी हमें समझ आता है कि पत्रमात्मा और हम उसके अंच हैं तो जो यो गुड़े वही गुड मेरे हैं। यह बिल्कुल वैसे ही है ज्वाग का एक बड़ा सा गोला जितनी ऐग में है जो उसकी ईुन्षवता गरमाट से भरप प्रकाश उसका तरवbeltे हैं ऐसा को पुपिशन ने भी बताया दिया है उसी तरीके से जो परमात्मा में दिख भी गुए है हम उनका अंश हमें भी है लेकिन उन गुणों को बाहर में कालने के लिए हमें उपासना का घ्यान का ध्यान का रास्ता अपनाना होगा जो हमें गीता की मात्यम से ज्ञान योग, पासना योग, अधार भक्ती योग और ठ्हान योग के मात्यम से बिलेगा और इसी बात को आचार ने इस श्लोग में बताया कि जब हम भगवग गीता का नित्पिति अध्यन करेंगे उसको विचार करेंगे, उस पर समझेंगे, उसके दर्शन को समझेंगे और फिर दर्शन के आधार पर, तर्क की आधार पर, विचार के आधार पर हम उसको अपने जीवन में उतारेंगे और ईश्वर की भक्ती करते हुए जब हम भक्ती भाव से गीता के अंदर परमात्मा कोड़ पाते हुए हमारी जब लगन अगन समर्पन परमात्मा के वेती होगा तो हमारी उपासना होगी ज्यान के द्वारा उपासना द्वारा हम एकाद रोंगे और अपनी आंतरिक विकारों से उपर उठके अपने रख्ष को उपर उठा पाईए तब ही हम अपने उस संसकारों पर अपनी बास्णाव पर भीज़ा को प्राक्ट कर सकते हैं अध्यन और पूजन के हमारे सारे प्रत्न युद्य में जो हमारी उठती हुई बास्णा हैं उसको निसफल कर देती हैं इन बास्णाओं के तुफान से हम अपनी रख्षा करने के लिए आचार तीसरा इस्टर बताते हैं एक साधा के लिए सत्संग है महापुर्षों के साथ रहने से उनकी प्रिर्णा भरे दिष्टिकोर से हम अपने लक्ष की प्राप्ती में निरंता रह सकते हैं और सतर्क रह सकते हैं क्योंकि सत्संग की जो बाड़ी है मापुर्शों की जो बाड़ी है वो बार बार सुनने से हमारे मन मस्तिश में हमारा अध्यन ध्रण होता है एक मन समझ विक्सित होती है और हम अपनी वास्तों की कारण अगर अनेक बार डिस्ट्रेक्ट होते हैं तो सत्संग के द्वारा हम फिर वापस अपने ट्रैक पर आ सकते हैं सत्संग से हमें अपने रास्ते पर आत्मिश्वास के साथ चलने में एक सहायता मिलती है जहां भै अशंका शंका निराशा मायूसी हमारे विश्वास को यह सब डगमगा निक पाते हैं हमारे विश्वास सत्संग के माध्यम से इतना द्रण होता है कि यह सब चीजे नगन्य होती जाती है सब सदा महापुषों का साथ रहने से ही हमें शास्तों का जो ज्यान है जो उसमें तत्व विचार है उसकी इस प्रस्चता हमारे मांसिक इस तर पर क्लियर होती है इसलिए गुरू हमारे धर्म में गोविंद से भी बलता है क्योंकि गुरू ही हमें उस गोविंद तक उस इश्वर तक पहुचाने का माध्यम है और गुरू ही है जिसका कोई स्वार्थ नहीं है कोई लोग नहीं है, कोई उसकी अपेक्षा नहीं है और वो एक साधक को, एक सिश्य को उस ट्रैट पर पुछाता है बस हमारी साधकता में वो द्रढता, साधक कौन है जो साधना करे? पर साधना क्या है जो स्वयन को साध़ पाए? प्रकर्टी के जंजटों से, प्रकर्टी के प्रकोपों से, आंत्रिक विकारों से, जो स्वयम को कंट्रोल कर ले, साध ले, वही साधा और जिस जो ऐसा सादक होगा गुरु के लिए वही है गुरु ऐसे सादक को बहुत आसानी से उस परम के अनवतक पहुँचा देती है ऐसी जीवन शैली को अपने जीवन में लागू करने से हमारे खिर्दे में भक्ती की गहराई और और द्रण होती जाती है जितना हम बहरे होंगे उतनी हम ग्रह होंगे कोई भी सादक गीता का अधिन कर सकता है धर्म का अभ्यास कर सकता है महापुरुष्की संगत भी कर सकता है फिर भी उसका विकास पूरी तरीके से सुविश्चित तब तक नहीं होता है जब तक कि अपने व्यवार में सब के अंदर उस परम ब्रह्म को वो अनुभानी करता है अर्थात संसार में जो भी जीव प्राणी हैं उन सब में उसको वही ब्रह्म दिखना चाहिए उसी ब्रह्म की अनुभूती उसे होगी सबी में एक ब्रह्म की अध्यात्रिक लक्ष को उतारने की शक्ती नहीं होगी तब तक जब तक उसके हिर्दय में ये बात ना हो कि सब के अंदर बसने वाला वोई एक परमात्मा है अगर मैं सबके हिर्दय में रगने वाले देव का आदर नहीं कर सकता तो मैं पत्थर की या धातू की या कास्ट की निर्मित मूर्ती की चाहे जितनी पूजा करूँ चाहे जितना फूल चड़ालो चाहे जितनी घंटी बजालो ये निश्चित है कि मैं एक सच्चा उपासक नहीं कर सकता इसलिए गुरु यहां साधक के लिए दान देने की बात करते हैं दान की आवशकता पर बल देते हैं जो दान देने बहुत ततपर रहता है उत्सुक रहता है वे भी अधिक तक इसके अर्थ को ठीक से सबस्ते नहीं है दान देने के लिए है आवशक है कि दाता स्वेन संपन्जों सच्छमों समर्थों इसलिए पहली आवशक्ता उपार्जन करने की तर्पस्चार जो वस्तुक किसी के पास नहीं है और उसको उसकी जरूरत है तो हम आगे बढ़ कर उसकी मदद करें दान देना एक ऐसा प्रेयत नहमित्रों जिससे हम अपनी परीदी बढ़ा कर अपने निकट व्यक्तियों को उस परीदी के अंदर ले लेते हैं और उनकी जरूरतों को भी उतनी ही जरूरत अवशक्त समझते हैं जितनी हम स्वैम की इस तरह उन साथियों के साथ अगर हम ताद अगर हम अपने आसपास अपने साथी मित्रों के साथ या अपने घरी में अपने संबंदी जिन जो जरूरत मंद है जिनकी आवशक्ता है और हमारे पस अपार है खूने के बाद भी अगर हम उनके लिए उनकी आवशक्ताओं से विमुक होते हैं तो यह धार्मिक जीवन नह प्रकट हो सकता है जिसने अपने हिर्दय में अधिक से अधिक बंधों को आमंतित करने का प्रिम्पूर्ण स्थांवियों हम जब दूसरे के दुख को अपना दुख समझते हैं और ऐसा हम तभी कर पाएंगे मित्रों जब हम यह मानते हैं और इसको अनिभाव करते हैं कि आत्मा वेठा है हम सिर्फ सदयव अपने ही विशह में ना सोचे हमको संपन्द तो होना चाहिए हमको समर्द तो होना चाहिए इस लायक तो हम हो कि हम मदद करें लेकिन होने के बाद भी अगर हमें स्वयम के ही लिए हमेशा हम सेल्फ सेंटर्ड हैं तो हमारे और पशू के जीवन में कोई अंत्र नहीं है रहता है और यह द्रण नहीं है इसलिए इस लोक के माध्यम से आचारें बार बार मैंने भी अपने पिछले को में कहा है कि हमें सादू का संग करनाचाहिए pref書 का अद्यान करना चाहिए इस लोक में अचार यहीं बता रहे अगर साधना करनी ह और एक सच्चे साधक को करना क्या चाहिए, तो वो ये चार चीजे हैं, हमें भगवद गीता अर्थात अपने शास्त्रों का अर्थेन करना चाहिए, तो उसमें हम रामायर का भी पार्यान कर सकते हैं, पाठ कर सकते हैं, हम और भी शास्त्रों को पर सकते हैं, चुकि गीता में सारे उपनिशत्स की सार है और उपनिशतों में वेदों का सार है हमारे जो वेद हैं वो सब के बस में पढ़ना नहीं है सब उसको समझ नहीं सकते और वेदों के श्लोकों का उचारण बहुत ही प्रॉपर और जश्ट होना चाहिए एकुरेट होना चाहिए गलत उचारण होने से वो हमारे लिए हानी करें इसलिए आचार इने इस लोग में वेद पढ़ने के लिए नहीं कहा भगवत गीता में वो सारी चीजें हैं जो हमारे वेदों में बताई गें और एक मनुष्च के जीवन की शहली है इसलिए भगवत गीता का अध्याम जो लोग उसके अर्थ को न अर्थ सहीत रोज पढ़ने हैं तो निरंतर गीता का अध्यान करें श्रीपति की पूजा अर्था उपासना उपासना यानि परमात्मा के निकट यानि उनके अंदर समर्पण भाव से उनको ही सब कुछ समझ करके उनकी पूजा उनका ध्यान अपनी द्रश्टी उस इश्व साव्यक्तिकत रूप से प्रतकित रूप से सुनें और दान करीं अर्थात स्वैम ही अकेले सब कुछ भोग लेने का जो भाव है इस एहमकार से हटें कि मैं ही सब कुछ हूं जिस किसी की आवशक्ता है क्योंकि सब में वही परमात्मा एगा ऐसी भावना के साथ जो सादक आ रास्ते बता रहे हैं जो एक साध्ध के जीवन में मिश्चत रूम से होने चाहिकेonst butt यहात में आभत छीजड़ी ओं स्वेशते ऊंच स्वेशते यहाधे स्धा है